प्यार बाप दादा दे ती चार दोशारिकी दे महावचन प्यार बाप दादाने आपने प्यारे प्यारे बचयानों आज दी मूरली विच कहा मिठे बच्चे तुसी बाप द्वारा सन्मुख मना सम्मने पड़ रहे हो, तुसी सत्युगी बादशाही दे लाइक बनन दे लई पावन जरूर बनना है प्रशन है बाप दे किस आक्युपेशन नो तुसी बच्चे ही जान दे हो उतर है तुसी जान दे हो के साड़ा बाप बाप भी है टीचर भी है अते सत्गुरू भी है बाप कलप दे संगम युक्ते आउं दे हन पुराणी दुन्यानू नमा बनाण दे लई एक आदी सनातन देवी देवता तरम्ती स्थापना करन दे लई बाप होन तानू बच्चे नू मनुख तो देवता बनाण दे लई पड़ा रही हन ए आक्यूपिशन बच्चे आदे सिवाई होर कोई भी नहीं जान दा गीत है भोले नाथ से निराला कोई और नहीं ओम शान्ती ओम शान्ती दा अर्थता बच्चे नू बार बार समझाया जानदा है ओम माना मैं आत्मा है अते मेरा ये शरीर है शरीर भी कह सकदा है के मेरी ये आत्मा है जिमेश बाबा कहन दे हन तुसी मेरे हो बच्चे कहन दे बाबा तुसी साड़े हो इस तरह आत्मा भी कहन दे मेरा शरीर है शरीर कहेगा मेरी आत्मा होन आत्मा जान दी है, मैं अविनाशी हैं, आत्मा शरीर विगरता कुछ कर नहीं सक दी, शरीर ता है केंदेवी हन के मेरी आत्मा नू तकलीफ नहीं देना, मेरी आत्मा पाप आत्मा है, जा मेरी आत्मा पुन आत्मा है, तुसी जान दे हो, मेरी आत्मा सत्योग विच पुन आत्मा सी, आत्मा खुद भी कहेगी, मैं सत्योग विच सतो परधान अत्वा सच्चा सोना सी, सोना है नहीं, एक मिसाल दिता जान्दा है, माना के आत्मा इन्नी प्योर इतनी सतो परधान सी, तो सोने दा एक मिसाल दिता जान्दा है, उधारन दिता जान्दा, साड़ी आत्मा पवित्र सी, गोल्डन एस्ड सी, हुण ता कैंदे हन के अपवित्र हो गई, दुनिया वाले नहीं जान दे, तो अनुता शिरीमत मिल दी है, हण तुसी जान दी हो के साड़ी आत्मा सतो परधान सी, हण तमो परधान बनी है, हर एक चीज एस्त्राम हुन दी है, बाल, मना बच्पन, युवा, वृद्ध, हर चीज नमे तो पुराणीता हुन दी ही है, दुनिया भी ही, पहला गोल्डन एज सतो परधान सी, फिर तमो परधान आयरन एज बन गई, ए ताही दुखी होई न, आयरन एज मना एक लोहे जैसी दुनिया बन गई, तमो परधान बन गई, ता दुखो होया, सतो परधान मना सुद्री होई, तमो परधान मना बिगडी गीत विच भी कैन्दे बिगडी नु बनावन वाडे पुरानी दुनियाता बिगडी होई है ना, क्योंके रावन राज छे, अते सारे पतित हन, सत्योग विच सारे पावन सी, होन पगवान आके पड़ाऊं दे हन, ए राज योग भी सिखों दे हन, गीता विच लिख्या होया है पगवान वाच, शिरिमत पगवत गीता, शिरिमत मन, स्रेष्ट मत, स्रेष्ट ते स्रेष्ट उच्चे ते उच्चा पगवान है, ओस दा नाम भी एक्यूरेट शिव है, रूद्र जेन्ती, जा रूद्र रात्री कदे नहीं सुनया होवेगा, शिवाबा कैंदी हन, जेन्ती किस तरां दी मनाई जावे, कृष्ट दी जेन्ती तां ठीक है, फुलाने दा बच्चा है, ओस दी तिथी तरीक दिखाऊं देखन, शिवदे लईता कोई जान दे नहीं कि कदों पैदा होया, इवी ता जानना चाहिदा है न, होन तो आनू समझ मिड़ी है, कि सिरिक शन ने सत्यूग आधी विच किमें जनम लेया, तुसी कहोगे ओसनूता पंज हजार साल होए, ओवी कहन दे हनना कि क्राइस्ट तों तिन हजार साल पहला पारत पैराडाइस मना स्वरग सी, इसलामियान तों अग्गे चंदरवंशी, एस तों अग्गे सुरियवंशी सी, श गीता है मुख, गीता तों ही देवी देवता तरम स्थापन होया, ओ सत्यूग त्रेता तक चल्या अर्थात गीता शास्त्रतों आधी सनातन देवी देवता तरम दी स्थापना परंपिता परमात्माने किती, फिर तां अध्दा कलप ना कोई शास्त्र होया, ना कोई तरम स् देवता शत्रिय बनाया, गोया बाप तिन तरम सापन करदी हन, एह लीप तरम एस दी उमर थोड़ी रेंदी है, तां सरव शास्त्र मैं शिरो मनी शिरिमत पगवत गीता पगवान ने गाई, बाप पुनर जनम विच नहीं होंदे, जनम है, प्रन्तु बाबा केंदे मैं गरव विच नहीं होंदा, जनम लएगा पालना वि होएगी, तां सरव बाप केंदे मेरी पालना नहीं होंदे, सत्युग विच जो भी बच्चे होंदे हन, ओ गरव महल विच रेंदे, रावन राजु विच गरम जेल विच आणा पैंदा, पाप जेल विच पोगे जानदे हन, ग भार निकल नाल, फिर पाप करन लग जान दे, ओथे दी ओथे रहे, इत्थे भी बहुत परतिज्या कर दे हन, कि असी पाप नहीं करांगे, बाबा केंदे देखो, बच्चे परतिज्या कर दे, एक दो ते काम कटारी नहीं चला मांगे, क्योंकि विकार आदी मद अंत पोग दे नहीं क्योंकि रामराज है न सतः युग विच, ओश दी स्थापना उन बाप फिर तो कर रहे हन, संगम युग दी ही स्थापना, संगम युग ते ही स्थापना हुनदी है, जिमें बाबा, उन बाबा केंदे है के बाप ने इस शरीर विच परवेश कीता, जिमें इस दे विच बाबा आउंदे न, ओता है ही सतो परधान, कोई ता दुख दी तकलीफ, बाबा केंदे आत्मा दी है, इनि क्राइस्ट दी बाबा गल कर रहे, क्राइस्ट दी आत्मा तर्म सापन करन ली आई, उस नो कोई सजा मिल ना सके, केंदे क्राइस्ट नो क्रोस दे चड बाबा केंदे उस सेहन कर दे हन जिमें इस विच बाबा अउंदे ओता है ही सतो परधन कोई वी दुख तकलीफ उस ती आत्मा नू हुनदा है शिब बाबा नू नहीं होंदा मना ब्रह्मा बाबा देविच जिमे शिब बाबा ने परवेश कीता एस तरा क्राइस्ट दी आत्मा ने उस आत्मा देविच दुसरी शरीर विच परवेश कीता ओतस दैव सुक शान्ती विच ही रहन दे एवर सतो परधान है प्रन्तो आउंदे वी एस पुराणे शरीर विच हन जिमिक क्राइस्ट दी आत्मा ने जिस विच परवेश किता उस शरीर नो दुख हो सकदा है क्राइस्ट दी आत्मा दुख नहीं पोग सकदी क्योंके सतो रजो तमों विच आउंदी है नमिया नमिया आत्मा मा आउंदिया ताहन न उसनो पहला दुख जरूर सुख पोगना पवे फिर दुख नहीं दुख पोग नहीं सकदी ला नहीं कहनदा इस विच बाबा बैठे हन कोई वी तकलीफ इस मना ब्रह्मा बाबानों होंदी है शिबाबानों नहीं हो सकदी प्रन्तु एक गल्ला तुसी जान दे हो होर किसे नू भी पता नहीं है इस सारे राज बाप बैठ समझाव दे हन पक्ती मारक शुरू होंदा है ताफे शिबाबा दी पूजा होंदी है पहला पहला पक्ती कौन करदा है ओ लक्ष्मी नारण जदो राज करदे सी ताँ पूज्य सी फिर वाम्मारक विचा जान दे ताँ फिर पूजारी बन जान दे बाबा समझाव दे हन तो आनू बच्च्यानों पहला पहलाई बुद्धी विचावना चाईदा है कि निराकार परमपिता परमात्मा एस द्वारासानों पड़ाउं दे हन एस तरह होर कोई जगा सारे विश्व विच नहीं हो सकदी जिस तरह एथे समझाउं दे हन बाबा ही आके पारतनों फेर तो स्वरगदा वर्सा दिन दे हन त्रिमूर्ती नीचे लिख्या होया है न कि स्वरगदी राजय तो आड़ा जनम से द अधिकार है शे बाबा आके तो आनों स्वरगदी बादशाई द वर्सा दिन दे हन लाइक बना रहे हन तुसी जान देओ बाबासानों लाइक बना रहे हन एक ज्यान सागर पतित पावन एक बाप है एक निराकार बाबासानों पड़ा रहे हन शे बाबा ब्रह्मा तंदे द्वारा बैटके श्रिस्टी दे आदी मद अंतदा ज्यान सनम दे हन मनुख नों नौलेसफुल नहीं कहा जान्दा बाबा केंदे एता निराकार बाप नौलेसफुल है गौन्दे भी हन के गौड़ फादर इस नौलेसफुल पीसफुल ब्लिसफुल उसदा वर्सा भी चाहिदा है उस विच जो गुण हन और बच्यानों मिलने चाहिदी हन ते होन मिल रहे हन बाबा केंदे गुणानों तारण करके तुस्येस तरा लक्ष्मी नारण बन रहे हो अग्ये बाबा ने फिर बच्यानों लास्ट विच केहा के जो जिन्ना पूर्शारत करनगे ओही कलब कलब चलेगा होन तो आड़ी बुद्धी दे विच है के निराकार पगवान स्वाइम बैटके सानों पड़ा रहे हन अच्छा मिठे मिठे सिकील दे बच्यां प्रती मात पिता बाप दादा दा याद प्यार अते गुड मॉर्निंग रोहानी बाप दी रोहानी बच्यानों नमस्ते तारणाले मुख सार्प पहला पॉइंट बाप तों तुसी पवित्र बनन दी बाप दे नार तुसी पवित्र बनन दी परतिग्या कीती है ओस्ते पक्का रहना है काम, क्रोध, आदी, पूतां ते जित्त प्रापत जरूर करनी है दूसरा, चल दे फिर दे हर कम कर दे पड़ाउन वाले बापनों याद रखना है होन नाटक पूरा हो रहा है एस लई, एस अंतिम जनम विच पवित्र जरूर बनना है वरदान, एक लगन, एक प्रोशा, एक रस वस्था द्वारा सदा नर्विघन बनन वाले निवारन सरूप पव सदा एक बाप दी लगन, एक बाप दे कम दी लगन विच मघन रहो एस तरा मघन रहो, जो संसार विच कोई भी वस्तो या व्यक्ती है भी, एक अनुपव ही ना होवी एस तरा एक लगन, एक प्रोशे विच, एक रस वस्था विच रहन वाले बच्चे सदा नर्विघन बन, चड़दी कलादा अनुपव कर दे हन सलोगन है, अशरीरी बनना वाइरलेस सेट है माना बहुत टचिंग संदियाने कैचिंग पावर वद जान दी है वाइसलेस बनना वाइरलेस सेट दी सेटिंग है अच्छा, ओम शान दी